हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम कक्षा नौवीं की वार्षिक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि नौवीं की वार्षिक परीक्षा एक अप्रैल से शुरू होने वाली है और आपके नौवीं में जो विषय है सामाजिक विज्ञान, जिसमें चार पुस्तकें, तो सामाजिक विज्ञान का कोर्स भी ज़्यादा है क्योंकि इसमें कुल चार पुस्तकें हैं। तो सामाजिक विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न तैयार करेंगे और सामाजिक विज्ञान में भी आज हम भूगोल के दो, तीन और चार नंबर के प्रश्न तैयार करेंगे। तो भूगोल की संपूर्ण तैयारी हम कर लेंगे प्रश्न उत्तर की। इसके बाद भूगोल में मानचित्र का एक प्रश्न आएगा चार नंबर में, तो उसकी अलग से तैयारी हम करेंगे, मानचित्र वाले प्रश्न की अलग से तैयारी होगी। तो शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर पहला है, भारत का अक्षांशीय व देशांतरीय विस्तार लिखिए। तो इसका उत्तर होगा, भारत का विस्तार आठ डिग्री चार कला उत्तर में, सैंतीस डिग्री छः कला उत्तर दक्षांश और अड़सठ डिग्री सात कला पूर्वी में, संतानवे डिग्री पच्चीस कला पूर्वी देशांतर के मध्य है। तो इसका उत्तर होगा और ये आपको जो है इसी तरह से याद करने पड़ेंगे इसके लिए। तो इसके बाद जो अगला प्रश्न है, भारत के केंद्र शासित प्रदेशों के नाम लिखिए। भारत के केंद्र शासित प्रदेशों के नाम। तो इसका उत्तर है, वर्ष 2022 में भारत में कुल नौ केंद्र शासित प्रदेश है, जिनके नाम है अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह, चंडीगढ़, दमन और दीव, दादर तथा नगर हवेली, लक्षद्वीप, पुदुचेरी, दिल्ली जो कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख है। इसके बाद जो अगला प्रश्न है, भारत के पड़ोसी देशों के नाम लिखिए। तो इसका उत्तर होगा, भारत कुल नौ देशों के साथ अपनी सीमा साझा करता है, जो कि है अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, चीन, म्यांमार, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका और मालदीव। तो ये नौ देश है भारत के पड़ोसी। इसके बाद अगला प्रश्न देखेंगे, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व के सात बड़े देशों के नाम लिखिए। तो सात बड़े देशों के नाम लिखना है तो देशों के नाम हम देख लेंगे, रूस, कनाडा, अमेरिका, चीन, ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया और भारत। इसके बाद अगला है, कर्क रेखा भारत के कौन-कौन से राज्यों से होकर गुजरती नाम लिखिए। तो ये प्रश्न ऑब्जेक्टिव में भी आ जाता है। कर्क रेखा भारत के कौन-कौन से राज्यों से होकर गुजरती नाम लिखिए। तो कर्क रेखा गुजरती भारत के मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड से। कर्क रेखा भारत के मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड से होकर गुजरती है। इसके बाद अगला है, तो आपको इन प्रश्नों को अभी याद कर लेना चाहिए, क्योंकि एग्जाम के समय आपको इतना समय नहीं मिलेगा। एक या दो दिन की जब छुट्टी रहेगी तो उसमें याद करना थोड़ा मुश्किल होगा। तो अभी हिंदी के पेपर में कुछ समय, तो आप अभी इसको याद कर लो। तो इसके बाद अगला प्रश्न है, भारतीय उप उपमहाद्वीप किन देशों से मिलकर बना है? तो इसका उत्तर है, इस उपमहाद्वीप में आमतौर पर भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश सम्मिलित किए जाते हैं और नेपाल, भूटान और श्रीलंका को भी प्रायः सम्मिलित किया जाता है और कभी-कभी अफगानिस्तान और मालदीव भी सम्मिलित किए जाते हैं। तो जो भी पड़ोसी देश है वो सारे ही यहाँ पर सम्मिलित हो रहे हैं। इसके बाद अगला है, भारत को विश्व में किन-किन नामों से जाना जाता है? भारत को विश्व में किन-किन नामों से जाना जाता है? तो इसका उत्तर है, भारत को विश्व में हिंदुस्तान, इंडिया, आर्यावर्त, भारत नाम से जाना जाता है। हिंदुस्तान, इंडिया, आर्यावर्त, भारत नाम से जाना जाता है। इसके बाद अगला है, मानक याम्योत्तर से क्या आशय है? मानक याम्योत्तर से क्या आशय है? तो इसका उत्तर होगा भारत का मानक याम्योत्तर। सबसे पहले तो आपको बता दें कि अट्ठावन डिग्री तीस कला याम्योत्तर या देशांतर को भारत का मानक याम्योत्तर भी कहा जाता है। ध्यान रहे कि मानक समय वह समय है जो किसी देश या विस्तृत भूभाग के लोगों के व्यवहार के लिए स्वीकृत होता है। तो हम इसका उत्तर इस प्रकार से लिखेंगे कि मानक याम्योत्तर जो है अट्ठावन डिग्री तीस कला याम्योत्तर या देशांतर को भारत का मानक याम्योत्तर भी कहा जाता है। ध्यान रहे कि मानक समय वह समय है जो मैं, जो किसी देश या विस्तृत भूभाग के लोगों के व्यवहार के लिए स्वीकृत होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, रेशम मार्ग पर संक्षिप्त में लिखिए। ठीक है, रेशम मार्ग पर लिखना है यहाँ पर। तो इसका, इसका उत्तर है, रेशम मार्ग प्राचीन काल और मध्यकाल में ऐतिहासिक, व्यापारिक, सांस्कृतिक मार्गों का एक समूह था जिसके माध्यम से एशिया, यूरोप और अफ्रीका जुड़े हुए थे। इनका सबसे जाना माना हिस्सा उत्तरी रेशम मार्ग है जो चीन से होकर पश्चिम की ओर पहले मध्य एशिया में और फिर यूरोप में जाता था और जिससे निकलती एक शाखा भारत की ओर जाती थी। अगला प्रश्न है, कन्याकुमारी और कश्मीर में दिन रात की अवधि में अंतर होता है, कोई दो कारण लिखे। तो दो कारण बताने हैं हमको कि कन्याकुमारी और कश्मीर में दिन रात की अवधि में अंतर क्यों होता है। तो इसका उत्तर है, पहला जो है कन्याकुमारी भूमध्य रेखा के नज़दीक स्थित है। कन्याकुमारी भूमध्य रेखा के नज़दीक स्थित है, जहाँ वर्ष भर सूर्य सिर के ऊपर चमकता रहता है, जिससे दिन और रात का अंतराल लगभग बराबर रहता है। दूसरा है, भूमध्य रेखा से दूर होने के कारण कश्मीर में दिन और रात के अंतराल में अधिक अंतर दिखाई देता है। तो यहाँ पे भूमध्य रेखा के पास होने के कारण कन्याकुमारी में दिन और रात का अंतराल बराबर होता है, जबकि भूमध्य रेखा से दूर होने के कारण कश्मीर में दिन और रात के अंतराल में अधिक अंतर दिखाई देता है।
बाद अगला प्रश्न है, स्वेज नहर के निर्माण का भारत व यूरोप के व्यापार में महत्व को लिखिए। तो स्वेज नहर के निर्माण से भारत और यूरोप के व्यापार में इसका क्या महत्व है बताना है। तो इसका उत्तर होगा, स्वेज नहर बन जाने से यूरोप एवं सुदूर पूर्व के देशों के मध्य दूरी बहुत घट गई है। जैसे कि लिवरपूल से मुंबई आने में 7,250 किलोमीटर तथा हांगकांग पहुंचने में 4,500 किलोमीटर, न्यूयॉर्क से मुंबई पहुंचने में 4,500 किलोमीटर की दूरी कम हो जाती है। इस नहर के कारण ही भारत व यूरोपीय देशों के बीच व्यापारिक संबंध प्रगाढ़ हुए हैं। स्वेज नहर बन जाने से यूरोप एवं सुदूर पूर्व के देशों के मध्य दूरी बहुत घट गई है। मतलब इस नहर के निर्माण से यूरोप और जो दूसरे देश है, पूर्व देश है, उनसे हमारी दूरी बहुत कम हो गई है। जैसे लिवरपूल से मुंबई आने में 7,250 किलोमीटर तथा हांगकांग पहुंचने में 4,500 किलोमीटर, न्यूयॉर्क से मुंबई पहुंचने में 4,500 किलोमीटर की दूरी कम हो जाती है। इस नहर के कारण ही भारत तथा यूरोपीय देशों के बीच व्यापारिक संबंध प्रगाढ़ हो गए हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, कर्क रेखा का भारत की जलवायु में महत्व, कोई दो महत्व लिखे। तो कर्क रेखा का महत्व हमें बताना है। तो इसका उत्तर है, कर्क रेखा के उत्तर स्थित भागों तक उष्णकटिबंधीय जलवायु का विस्तार पाया जाता है। कर्क रेखा के उत्तर स्थित भागों तक उष्णकटिबंधीय जलवायु का विस्तार पाया जाता है। थार का मरुस्थल ग्रीष्म ऋतु में तप्त होकर एक निम्न वायुदाब केंद्र बनाता है, जो दक्षिण पश्चिमी मानसूनी हवाओं को आकृष्ट करता है और जिससे पूरे भारत में वर्षा होती है। इसके बाद अगला है, हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति होने के तीन लाभ लिखिए। हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति होने के तीन लाभ लिखने हैं। तो इसका उत्तर होगा, भारत हिंद महासागर में केंद्रीय स्थिति रखता है। यह एकमात्र देश है जिसके नाम पर किसी महासागर का नाम पड़ा है। भारत के भू राजनीतिक, सामरिक और आर्थिक, व्यापारिक आदि अनेक हितों की पूर्ति हिंद महासागर से ही होती है। इसमें अब पहला हम लिखेंगे, हिंद महासागर एशिया, यूरोप और अफ्रीका तीनों महाद्वीपों को जोड़ता है तथा इसका व्यापार भी दृष्टिकोण से विशेष महत्व है। दूसरा है, भारत का लगभग अठहत्तर प्रतिशत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार हिंद महासागर से ही होता है। तीसरा है, भारत के संसाधनों की भी एक बड़ी मात्रा इसी महासागर से प्राप्त होती है। अगला प्रश्न है, भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? तो इसका उत्तर होगा, भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक अक्षांश, ऊंचाई, वायुदाब एवं पवन, समुद्र से दूरी, महासागरीय धाराएं एवं उच्चावच लक्षण आदि है।
भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक अक्षांश, ऊंचाई, वायुदाब एवं पवन, समुद्र से दूरी, महासागरीय धाराएँ, उच्चावच लक्षण आदि है। इसके बाद अगला है, भारत के किस भाग में दैनिक तापांतर अधिक होता है और क्यों? तो इसका उत्तर है, थार के मरुस्थल में दैनिक तापांतर अधिक होता है क्योंकि रेत दोपहर में अत्यधिक गर्म एवं रात्रि में अत्यधिक ठंडी हो जाती है। इसके बाद अगला प्रश्न है, कोरियालिस बल किसे कहते हैं? कोरियालिस बल किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर है, पृथ्वी के घूर्णन के कारण उत्पन्न आभासी बल को कोरियालिस बल कहते हैं। पृथ्वी के घूर्णन के कारण उत्पन्न आभासी बल को कोरियालिस बल कहते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, मौसम और जलवायु में क्या अंतर है? मौसम और जलवायु में क्या अंतर है? तो इसका उत्तर होगा, मौसम एक विशेष समय में एक क्षेत्र के वायुमंडल की अवस्था बताता है। मौसम एक विशेष समय में एक क्षेत्र के वायुमंडल की अवस्था बताता है, जबकि एक विशाल क्षेत्र में लंबे समय अवधि 30 वर्ष से अधिक में मौसम की अवस्थाओं तथा विविधताओं का कुल योग जलवायु कहलाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, हिमालय का भारत की जलवायु पर क्या प्रभाव पड़ता है? संक्षिप्त में लिखिए। तो इसका उत्तर है, हिमालय मध्य एशिया से आने वाली ठंडी हवाओं को भारतीय उपमहाद्वीप में प्रवेश करने से रोकता है, जिससे भारत में मध्य एशिया की तुलना में ठंड कम पड़ती है। इसके बाद अगला प्रश्न है, मानसूनी वर्षा की विशेषताएं लिखिए। मानसूनी वर्षा की विशेषताएं, तो इसका उत्तर है, मानसूनी वर्षा की विशेषताएं पहली है समय, इसकी विशेषता पहली समय एक निश्चित समय अंतराल में ही होती है मानसूनी वर्षा। दूसरा है वितरण, असमान वितरण होता है, किन्हीं क्षेत्रों में अत्यधिक और किन्हीं में बहुत कम वर्षा होती है। अगला प्रश्न है, मानसून गर्त किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर है, ग्रीष्म ऋतु के दिनों में अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र की स्थिति गंगा के मैदान की ओर खिसक जाती है। इससे मानसून ऋतु में मानसून गर्त के नाम से जाना जाता है। यह विषुवत वृत्त से पाँच डिग्री उत्तर में स्थित होता है। ठीक है, विषुवत वृत्त से पाँच डिग्री उत्तर में स्थित होता है। मानसून गर्त किसे कहते हैं? इस प्रश्न का उत्तर है यह। इसके बाद अगला प्रश्न है, मालाबार क्षेत्र में ढालू छत वाले मकान क्यों बनाए जाते हैं? कारण लिखिए। मालाबार क्षेत्र में ढालू छत वाले मकान क्यों बनाए जाते हैं? तो इसका उत्तर है, मालाबार तट भारतीय उपमहाद्वीप का दक्षिण पश्चिमी तट है। भौगोलिक रूप से इसमें दक्षिणी भारत के सबसे नम क्षेत्र शामिल है, क्योंकि पश्चिमी घाट नमी भरी मानसूनी बारिश को रोकते हैं, खासकर उनके पश्चिम की ओर की पहाड़ी ढलानों पर। इसके बाद अगला प्रश्न है, चक्रवात चक्रवात प्रभावित राज्यों के नाम लिखिए। तो इसका उत्तर है, भारत में चक्रवात प्रभावित राज्य पश्चिमी बंगाल और उड़ीसा है। चक्रवात प्रभावित राज्य पश्चिमी बंगाल और उड़ीसा है।
अगला प्रश्न है, जेट पवने क्या है? तो इसका उत्तर है, एक सकरी पट्टी में स्थित क्षोभ मंडल में अत्यधिक ऊंचाई वाली पश्चिमी हवाएं जेट पवने कहलाती है। एक सकरी पट्टी में स्थित क्षोभ मंडल में अत्यधिक ऊंचाई वाली पश्चिमी हवाएं जेट पवने कहलाती है। इनकी गति होती है 110 से एक सौ चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा। इसके बाद है, भारत की जलवायु पर जेट पवनों का प्रभाव समझाइए। तो इसका उत्तर होगा, जेट धाराओं के पश्चिमी प्रवाह के द्वारा देश के उत्तर एवं उत्तर पश्चिमी भाग में चक, पश्चिमी चक्रवाती विक्षोभ आते हैं। जेट धाराओं के पश्चिमी प्रवाह के द्वारा देश के उत्तर और उत्तर पश्चिमी भाग में पश्चिमी चक्रवाती विक्षोभ आते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारत में अधिकतर वर्षा साल के कुछ महीनों में ही होती है, कोई दो कारण लिखिए। तो इसका उत्तर होगा, भारत में अधिकतर वर्षा कुछ महीनों में ही होती क्योंकि, तो इसमें पहला कारण है मानसून अनिश्चित है। मानसून का समय जून के आरंभ से मध्य सितंबर तक होता है। भारतीय भौतिक स्वरूप के अलग होने के कारण वर्षा सभी क्षेत्रों में असमान रूप से होती है। दूसरा है, मानसूनी पवनों से पूरे भारत में वर्षा नहीं होती। चक्रवात कई जगहों पर वर्षा को फैलाने में मदद करता है, जबकि दूसरी जगह पर वर्षा नहीं हो पाती है। ठीक है, कहीं पर हो जाती है और कहीं नहीं हो पाती, इस प्रकार से होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, सदाबहार वन और पर्णपाती वनों में अंतर लिखिए। तो इसका उत्तर होगा, सदाबहार वन वर्ष भर हरे भरे होते हैं, वर्षा की पर्याप्तता 200 सेंटीमीटर से अधिक के कारण। ठीक है, सदाबहार वन जो होते हैं वह वर्ष भर हरे भरे होते हैं। दूसरा है, लकड़ी अत्यधिक मजबूत होती है सदाबहार वन में, और तीसरा अत्यधिक सघन होते हैं। और इसी प्रकार हम पर्णपाती या पतझड़ वन में लिखेंगे, ग्रीष्म ऋतु के प्रारंभ में अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। वृक्षों की ऊंचाई औसतन 30 मीटर के लगभग होती है और व्यापारिक महत्व के लिए अत्यधिक उपयोगी है। इसके बाद अगला प्रश्न है, सर्पगंधा, अर्जुन, नीम तथा तुलसी के एक एक औषधीय गुण लिखिए। ठीक है, या फिर औषधि पौधों के नाम भी आ सकते तो आप ये लिख सकते हो। तो यहाँ पे सर्पगंधा जो है रक्तचाप का नियंत्रण करता है, अर्जुन कान दर्द व रक्तचाप नियंत्रण में उपयोगी है, नीम जो है जीवाणुनाशक है और तुलसी रोग प्रतिरोधक क्षमता वृद्धि कारक है। अगला है हिमालयी वनों की विशेषताएं लिखिए। हिमालयी वनों की विशेषताएं, तो इसकी विशेषताएं पहली है शंकुधारी आकार के होते हैं और दूसरी ऊंचाई के साथ सघनता व वृक्षों की ऊंचाई में कमी हो जाती है। शंकुधारी आकार के होते हैं और ऊंचाई के साथ सघनता व वृक्षों की ऊंचाई में कमी होती है। इसके बाद अगला है मैंग्रोव वन की दो विशेषताएं। ठीक है, मैंग्रोव वन की विशेषताएं, तो मैंग्रोव वन समुद्री तट को स्थिर करते हैं, समुद्री तट को स्थिर करते हैं। दूसरा है यह तूफानी लहरों, धारा और ज्वार से समुद्री कटाव को कम करते हैं। मैंग्रोव वन समुद्री तट को स्थिर करते हैं और ये तूफानी लहरों, धारा और ज्वार से समुद्री कटाव को कम करते हैं। इसके बाद अगला है उष्णकटिबंधीय कटीले वन की दो विशेषताएं। तो उष्णकटिबंधीय कटीले वन है, इसकी दो विशेषताएं। पहली है उष्णकटिबंधीय कटीले वन सत्तर सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले भागों में पाए जाते हैं और वाष्पीकरण को नियंत्रित करने के लिए पत्तियों का कांटों में परिवर्तन हो जाता है। उष्णकटिबंधीय वन जो है इसके जो है पौधों की पत्तियां कांटों के रूप में परिवर्तित हो जाती है। तो इसमें पहला लिखेंगे उष्णकटिबंधीय कटीले वन सत्तर सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले भागों में पाए जाते हैं। दूसरा, वाष्पीकरण को नियंत्रित करने के लिए पत्तियों का कांटों में परिवर्तन हो जाता है। इसके बाद अगला है भारत के दो पक्षी अभ्यारण्य के नाम। तो पक्षी अभ्यारण्य है वेदांथंगल और घना पक्षी विहार, और दो राष्ट्रीय उद्यान के नाम भी हम याद कर लेंगे साथ में। तो राष्ट्रीय उद्यान है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान और जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। प्रकार से हमने कक्षा नौवीं के भूगोल विषय के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लिए हैं। इसके बाद अगले जो वीडियो में हम मानचित्र वाले प्रश्न भी करेंगे और भूगोल में, भूगोल के साथ ही हम इतिहास, राजनीति और अर्थशास्त्र के भी सारे जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके ब्लूप्रिंट के अनुसार ही हम तैयारी कर रहे हैं। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा नौवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।